हेलो फ्रेंट्स, विल्कम बैक टू माई चैनल, मैं संध्या और आप देख रहे हो संध्या सिलाई डिजाइन फ्रेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग कॉलर वाले ब्लाउच की सिलाई सीखने वाले हैं हम लोग ने इसकी कटिंग पिछले क्लास में किया था सारी चीजे हमने डीटेल में आपको समझा दी है और जो भी समझ में नहीं आया तो आप कमेंट्स जरूर कर देना और अब हम लोग आगे इस वीडियो पे सिलाई सीखने वाले हैं उसी का, तो चलो जो हमने कटिंग कर लिया था उसी के आगे अब हम लोग सुरू करते हैं तो चलो बिना टाइम को वेश्ट के वह अपना वीडियो को सुरू कर लेते हैं तो फ्रेंट्स देखो, यहां पर हम लोगों ने ले लिया है अपना ब्लाउस जो हमने पूरा कट किया था उसमें से हमें फ्रेंट पार्ट निकाल लेना है बाकी सारे पार्ट साइड में रखना है अब हम सबसे पहले फ्रेंट पार्ट अपना तयार करेंगे तो फ्रेंट पार्ट में जब हमने कटिंग किया था यहां पर हमने 4 पर्ट यहां अपने फ्रेंट पर्ट के निकाले थी अब एक एक पर्ट जोड़ेंगे तो सबसे पहले हमें tux complete करना होगत यहां पर tux सबसे पहले नीचे वाला पकड़ना है और बस यहां पर tux पे सिलाई लेना है बांकि टक्स को डीटेल में मैंने आप लोगों को बता दिया है यह हमने यहाँ पर टक्स पर सिलाई लगा लिया बस बांकि के बचे हुए सारे टक्स को सेम तरीके से कंप्लीट कर लेना है तो इस तरीके से यहाँ पर डबल-डबल सिलाई लगा के चारों ठकस पर सिलाई लगा लेनी है तो यह हमने यहाँ पर सिलाई लगा के से complete कर लिया है आप देख सकते हो अब इसके बाद यहाँ पर हम जैसे बेल्ट गुलाई पर कट किया है वैसे इसको जोड़ेंगे तो half inch आगे की side को निकालते हुए इस तरीके से और बस ऐसे गुलाई पे मिलाते हुए half inch का margin लेते हुए पूरे में शिलाई लगा लेनी है तो बस इस तरीके से यहां پर हम पुरे में शिलाई लगा लेते हैं यह हमने शिलाई लगा लिया इसके बाद इसको पुरा open करेंगे open करनी के बाद जो margin है उसको हम नीचे की side को रखेंगे और उपर से यहां पर सिलाई लगाएंगे तो बस यहां पर हम सिलाई लगा लेते हैं, यह हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया, अपनी बेल्ट छोड ली आप आगए से यहाँ पर इसको cut कर देंगे, जो भी एक्स्टरा का पार्ट था, यह हमने यहाँ पर cut कर दिया, यह हमारा एक पार्ट complete हो गया है, अब जैसे हमने लागावा यहां पर कम यहां पर फिर भीक करने तो जोर लोने दो पटियां निकालेंगे यहां दोनों निकाल ली है अब यहाँ पर एक पट्टी को हम बनाएंगे तो सबसे पहले हम बढ़वा पट्टी बनाएंगे तो बढ़वा पट्टी हम यहाँ पर लगा रहे हैं इस तरीके से यह रखेंगे क्योंकि यह इधर साइड हम लगा रहे हैं क्योंकि यह हम बटन वाला ब्लाउस बना रहे हैं इस तरीके से एक पर का मार्जिन लेते हुए, यह हमने आगे से सिलाई लगा दिया, अब इसको हम इस तरीके से पूरा ओपिन करेंगे, पट्टी को हम अपने मार्जिन को पट्टी की साइट को करेंगे, आगे से इस तरीके से फोल करेंगे, हाथ से प्रेस करेंगे, फिर से इ यहां पर उपर से सिलाई लगाएंगे तो चलो यहां पर हम सिलाई लगा लेते हैं तो यह हमनी यहां पर सिलाई लगा लिया है अपनी बढ़वा पटी बना ली है अब चलो घटवा पटी बनाना सिखेंगे तो अपने बलाउस को पूरा इस तरीके से ओपन करके लेंगे और यहां पर हम अपनी पट्टी लेंगे और इसको हम इस तरीके से रखेंगे रखने के बाद यहां पर आगे की साइड एक पर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लेंगे तो यह हमनी यहां पर शिलाई लगा लिया अब इसको पूरा ओपिन करेंगे जो मार्जिन है उसको हम बाद में इधर तुर्पाई करनी पड़ेगी और यह सिलाई खोलनी पड़ेगी तो इस तरीके से हमने यहाँ पर बड़ी बग्या से सिलाई लगा लिया अब चलो यहाँ पर हम क्या करेंगे अपनी घटवा पटी को बढ़वा पटी के ऊपर रखेंगे सोरी अभी यहाँ पर हम अपना गला बना लेते हैं क्यूंकि पीछे का गला तो हमारा बने का नहीं वहाँ कॉलर रगेगी जिसके लिए हमें अपने आगी का गला पुरा रेडी करके लेना होगा तो इसको हम इस तरीके से fold करेंगे फोल्ड करने के बाद पट्टी जो हमने औरेव निकाली थी ऐसे double fold कराओ और बस यहाँ पर ऐसे ही रख के शिलाई लगा लेनी हैं जो भी उपर से ज्यादा थी उसे cut कर दिया और इस तरीके से एक पर का margin लेते हुए हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया आगे से जो एक्ट्रा था उसे हाफ इंच बचाते हुए कट किया अंदर के साइट को फोल करते हुए सिलाई लगा दिया जो भी एक्ट्रा उपर कपड़ा दिख रहा था उसे हमने कट कर दिया और यहाँ पर छोटे-छोटे से कट्स लगा देना है सिलाई नहीं कटनी चाहिए इसका ध्यान रखना है अब यह कट्स लगाने के बाद इसका हम पूरा ओपिन करेंगे ओपिन करने के बाद जो मार्चीन है उसका हम पट्टी की शैट को करेंगे और यहाँ पर उपर से सिलाई लगाएंगे तो इस तरीके से यह हमने यहाँ पर सिलाई लगा दिया अब इस पट्टी को हम ऐसे पूरा अंदर की शैट को फोल्ड करेंगे बड़ी बख्या से यहां पर हम सिलाई लगा लेते हैं यह हमारा गला बनके रेडी हो गया है जब यहां पर तुर्पाई हो जाएगी प्रेस हो जाएगा तो और अच्छी फनीसिंग आ जाएगी सेम तरीके से हमने दूसरा वाला गला भी बनाकर रेडी कर लिया है अब हम गटवा पippa क Smart कम्प्लीट ल्योंगे और पकड़ने के बाद बस यहां पर ऐसे सिलाई लगा लेंगे तो दोनों ही डॉट पर यहां पर सिलाई लगा लेना है यह हमने डॉट पर सिलाई लगा लिया अब इसके बाद यहां पर इसको हम ऐसे पलट करके ले लेंगे और जो उल्डा साइड है नीचे की साइड को रखेंगे सीधा साइड उपर की साइड को और जो फ्रेंट पर तैयार की है वो ले लेंगे तो दोनों का सीधा साइड अंदर की साइड को मिलाते हुए बस यहां पर सोल्डर को दोनों को पकड़ते हुए सिलाई लगाएंगे तो जो भी हमारी सीने का साइज है वो डाल देंगे 32 साइज का बलाउजे तो हाफ करकी निशान लगाएंगे शूला और नीचे कमर हमारी है 15 इंच की 30 साइज की तो 30 का हाफ करेंगे तो 15 इंच पर यहां पर निशान लगा देंगे कमर पे निशान लगाने के बाद जो हमने निशान डाले हैं सीने का और नीचे कमर का इन दोनों निशानों को मिलाते हुए पट्रे की सहायता से लाइन खीच लेंगे तो बस इस तरीके से यहाँ पर हम लाइन खीच लेते हैं दोनों साइड तो ये हमने दुनों साइड लाइन खीच लिया अभी नी लाइनों के उपर हम सिलाई लगा लेंगे और एक सिलाई उसके बाहर से लगा देंगे इसके बाद फ्रेंट पार्ट जो भी एक्ष्रा था उसे कट कर दिया है साइड से हम यहाँ पर पीछो वाले पल्ले को फोल करके शिलाई लगा दिया अब जैसे हमने इधर कंप्लीट कर रहा है से मैं से दूसरी साइड भी फिटिंग हमने कंप्लीट कर ली है देख सकते हो अब यहाँ पर हम नीचे का फोल करेंगे तो नीचे का फोल करने के लिए अब जितना भी हमारा बच्चा हुआ कपड़ा है उसे हमें बिल्कुल बराबर से अपने कट कर लेना है फ्रेंट पार्ट वाले के और बस यहाँ पर जो हमने पिन निकाल के रखा था उनको निकाल देंगे लगा के और बस यहाँ पर जो मारजीन है उसको हम फ्रेंट पार्ट की तरफ को करेंगे और यहाँ से नीचे से एक बार फोल करेंगे फिर से फोल करेंगे और बस यहाँ पर अब हम बड़ी बग्या से सिलाई लगा लेंगे तो यह हमारा ब्लाउस बनके रेडी हो गया है बस यहाँ पर अब हमारी स्लीव लगानी बाकी है और कॉलर लगानी बाकी है तो कॉलर लगाना मैं आपको अगली वीडियो में डीटेल में समझाऊंगी क्योंकि उसमें टाइम लगेगा आपको एक एक चीज समझाने में तो मिलते हैं अगली वीडियो में कल की वीडियो में अगर यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक से और चैनल को सिस्क्राइब कर देना थैंक्यू